नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube channel top trending GK में। दोस्तों इस वीडियो में देखने वाले हैं आज जो 20 जनवरी को आपकी Railway NTPC का एग्जाम हुआ है टोटल दो शिफ्ट में। तो सबसे पहले देखेंगे 20 जनवरी के सेकंड शिफ्ट में पूछे गए जीके के सवाल, उसके बाद प्रथम पारी में पूछे गए सवाल। आज पहली बार हुआ है कि दोनों ही शिफ्ट में पूछे गए सारे के सारे जीके के सवाल मिल चुके हैं, यानी अस्सी जीके के सवाल जो पूछे जाते हैं दोनों पारी में वो सारे कवर करने वाले हैं। आज सेकंड शिफ्ट में थोड़े टफ सवाल पूछे गए थे, इसलिए वीडियो डिले हो गया। मैंने कोशिश की कि सारे सवाल मिल जाए, इसलिए मैंने बार बार टेलीग्राम पर मैसेज सेंड किया और उन सवालों को वेरीफाई किया। तो इस बात पर दोस्तों लाइक करते हुए कंटिन्यू करना, बहुत ज़्यादा मेहनत लगी है सारे सवालों को कलेक्ट करने में। साथ ही साथ यहाँ पर ये सभी क्वेश्चन अपन एक्स्ट्रा फैक्ट साइड कवर करने वाले हैं, ताकि इनसे रिलेटेड यदि सवाल बनते हैं तो इनसे बाहर नहीं आएगा। तो बने रहेगा वीडियो के एंड तक। इसकी pdf फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। जिन भी कैंडिडेट ने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है जरूर ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। तो सबसे पहले कवर करते हैं सेकंड शिफ्ट में पूछे गए जीके के क्वेश्चंस। तो इन सभी कैंडिडेट का बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने रियल और ऑथेंटिक सवाल है वो टेलीग्राम पर सेंड किए हैं। आप भी अपने से अपने पूछे गए सवाल सेंड कर सकते हो, इसके लिए आपको टेलीग्राम से जुड़ना होगा। वीडियो कंटिन्यू करें उससे पहले मैं आपको बता दूं, जिन भी कैंडिडेट का अभी एनटीपीसी का एग्जाम होना बाकी है या फिर आने वाले समय में एनटीपीसी का एग्जाम जो सेकेंड फेज में होगा, जो टायर टू है और ग्रुप डी का एग्जाम होने वाला है, तो उन सभी कैंडिडेट को डेली एक मॉक टेस्ट ज़रूर अटेम्प्ट करना है ताकि आपका कॉन्फिडेंस बना रहे, आपका कंसेप्ट कितना ही कवर हो जाए, लेकिन जब तक आप मॉक टेस्ट नहीं लगाएंगे आपके एग्जाम में सवाल मिस हो जाते हैं टाइम मैनेजमेंट के कारण। तो नौ वर्ष पर टेस्ट बुक आपके लिए लेके आया है दो सौ निन्यानवे रुपये में एक वर्ष की अनलिमिटेड वैलिडिटी के साथ। यहाँ पर आप सौ प्लस एग्जाम्स के बारह हज़ार मॉक टेस्ट अटेम्प्ट कर सकते हो और इसमें आपके ग्रुप डी के एक सौ सत्तर मॉक टेस्ट है, एनटीपीसी के एक सौ बासठ मॉक टेस्ट है। और यदि आप टीटीजी के कूपन कोड अप्लाई करोगे तो आपको तीस रुपये का और डिस्काउंट मिल जाएगा। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, इस कूपन कोड से आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलने वाला है। तो बने रहिए वीडियो के एंड तक। यहाँ पर आपके सामने जो पहला सवाल दिखेगा इस शिफ्ट का, सेकंड शिफ्ट का पहला सवाल है, तो तलीप्रम्बा स्थित किस शिव मंदिर में महिलाओं को केवल रात्रि के आठ बजे के बाद प्रवेश करने की अनुमति है? यहाँ पर आठ बजे के बाद प्रवेश करने की अनुमति ये पूछा गया था। तो तलीप्रम्बा केरला में स्थित एक शिव मंदिर है, वहाँ पर महिलाओं को आठ बजे के बाद प्रवेश करने की अनुमति रहती है। तो ये हो जाएगा आपके मंदिर राजा राजेश्वर टेम्पल जो केरला में स्थित है। पुरुष तो कभी भी यहाँ पर अलाउ है एंट्री करने के लिए, जो महिलाओं को है वो आठ बजे के बाद, आठ पी एम के बाद एंट्री होती है। अगला सवाल देखिएगा, किसी पर्वत से जल चारों दिशाओं की तरफ प्रवाहित होता है तो उस क्षेत्र को क्या कहा जाता है? तो ये अरीय अपवाह कहलाता है या फिर इसे अपकेंद्रीय अपवाह भी कह सकते हैं। जो नदियां हैं पर्वत से निकलती हैं तो नदियां एक स्थान से निकलकर चारों दिशाओं में जो प्रवाहित होती हैं वो अरीय अपवाह कहलाता है। जो दक्षिण भारत में यहाँ पर उदाहरण की बात करूँ तो अमरकंटक से, जो अमरकंटक एमपी से नदियां जैसे नर्मदा, सोन, महानदी ये आदि अरीय अपवाह के उदाहरण हो जाएंगे। अगला सवाल देखिए, बाकी जिन भी कैंडिडेट का एग्जाम था कमेंट करके जरूर बताना। यहाँ पर टोटल चालीस सवाल मिल गए, तो इनमें से आपके कितने करेक्ट हो रहे हैं और जिनका एग्जाम नहीं था वो भी बता देना यदि यहाँ से आप देख रहे हो।
1923 में इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस कमीशन है, जो इसकी स्थापना है वो कहाँ पर हुई थी? तो आईसीपीसी जो इंटरपोल है, तो इसकी स्थापना जो 1923 में हुई थी, उस समय जो हेडक्वार्टर आपको पूछा है तो ये हो जाएगा वियना, जो ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना है, वहाँ पर 1923 में इसका मुख्यालय रखा गया था आईसीपीसी यानी इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस कमीशन का। और अभी वर्तमान में इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो इंटरपोल का वर्तमान में हेडक्वार्टर है लायन फ्रांस में है। और उसके बाद 1946 के बाद पेरिस फ्रांस में रखा गया था, वर्तमान में लायन फ्रांस में है, जो अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक पुलिस संगठन है और इसमें एक सौ चौरानवे मेंबर्स कंट्री हो जाएगी। अगला सवाल देखिए, 1817 में किस रसायनज्ञ ने तीन तत्वों का त्रिक बताया था? तो ये आपके पूछ लिया है, डोबेराइनर का जो त्रिक है इसके बारे में सवाल आया है। तो जर्मन वैज्ञानिक डोबेराइनर आपको करेक्ट करना था। इन्होंने 1817 में तत्वों को व्यवस्थित करने की कोशिश की कि परमाणु द्रव्यमान के आरोही क्रम में रखने पर बीच वाले तत्व, इन्होंने तीन तत्व क्या किए, परमाणु द्रव्यमान के आरोही क्रम में रखे और जो बीच वाला तत्व है उसका परमाणु द्रव्यमान अन्य दो तत्वों के परमाणु द्रव्यमान के औसत के बराबर होता है। जैसे एग्जांपल की बात करूं तो इन्होंने एक त्रिक बनाया, जैसे लिथियम हो गया, सोडियम हो गया, पोटेशियम हो गया, तो परमाणु द्रव्यमान का बढ़ता क्रम हो गया सात, तेईस और उनतालीस। अब इन्होंने क्या बताया कि लास्ट, प्रथम और लास्ट वाले, पहला और अंतिम जो तीसरा तत्व है उसका परमाणु द्रव्यमान का योग कीजिए तो उनतालीस प्लस सात इसका हो योग हो जाएगा यानी छियालीस है। अब इसका औसत निकाल दीजिए इन दोनों का, तो आप कहेंगे भाग दो दीजिए तो ये आ जाएगा तेईस। तो तेईस जो मध्य वाला तत्व है उसका द्रव्यमान होगा। ये बताया था डोबेराइनर के त्रिक ने। इन्होंने तीन त्रिक दिए थे, ये calcium, strontium, barium, chlorine, bromine और आयोडीन का। और अगला यहाँ पर बात करूँ अन्य इंपॉर्टेंट फैक्ट की, तो एक तो आपके न्यूलैंड का अष्टक सिद्धांत है, मेंडलीफ की आवर्त सारणी है, आधुनिक आवर्त सारणी है। तो न्यूलैंड का अष्टक सिद्धांत है, उस समय ज्ञात तत्व थे 56 और ये परमाणु द्रव्यमान के बढ़ते क्रम में इन्होंने वर्गीकरण किया था। शुरुआती तत्व हाइड्रोजन था, अंतिम तत्व थोरियम था। और जो अष्टक का मतलब क्या हुआ कि हर एक तत्व अपने आठवें तत्व से गुणधर्म में समान रहेगा। बात करूं यहाँ पर मेंडलीफ की आवर्त सारणी, बहुत बार पूछा जाता है न्यूलैंड के अष्टक सिद्धांत का क्या दोष है, तो ये केवल कैल्शियम तक ही लागू होता था। मेंडलीफ की आवर्त सारणी ये कब दी गई थी, तो अठारह सौ उनहत्तर में ये आवर्त सारणी है, दिमित्री मेंडलीव ने दी थी, रशियन वैज्ञानिक, जो कि उन्होंने भी परमाणु भार के आवर्ती फलन बताए हैं जो तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुण हैं। और जो मेंडलीफ के आवर्त सारणी में सात आवर्त और नौ वर्ग थे। और फिर मैं बात करूं आधुनिक आवर्त सारणी की, जो हेनरी मोजले की है, ये उन्होंने उन्नीस सौ तेरह में दी थी, परमाणु क्रमांक इन्होंने आधार रखा है। और बात करें अगले सवाल की, सवाल नंबर पाँच, यक्षगान किस राज्य का लोक नृत्य है? तो यक्षगान हो जाएगा दोस्तों कर्नाटक का। किस राज्य का? कर्नाटक का। रेट हॉल माइनिंग कहाँ पर, ये एसएससी से रिपीट हुआ सवाल है। रेट हॉल माइन है ये मेघालय में है। मेघालय में स्पेशली जोवाई और चेरापूंजी में रेट हॉल माइंस होती क्या है, वैसे आपको पता होना चाहिए जो भी खनन होता है जो ज़्यादातर भारत में खनन का अधिकार है वो सरकार के पास रहता है, राष्ट्रीयकृत है। लेकिन जो मेघालय में है, जो उत्तरी पूर्वी भारत के ज़्यादातर जनजातीय क्षेत्र है, वहाँ पर खनिजों का स्वामी जो स्वामित्व है वो सरकार के पास न होकर व्यक्तिगत स्तर पर समुदायों के प्राप्त हैं, वो उन व्यक्तिगत स्तर पर समुदाय स्वयं वहाँ पर खनन करते हैं। तो ये रेट हॉल खनन कहलाता है, स्पेशली मेघालय में ऐसा होता है। और वैसे अभी ये नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल्स के तहत मेघालय में 2014 से अवैज्ञानिक और असुरक्षित कोयला खदानों पर प्रतिबंध भी लगा रखा है। फरवरी 2019 में इसरो का कौन सा संचार उपग्रह लॉन्च किया गया? ये अपने एक्स्ट्रा फैक्ट से सवाल आया है, जी सेट इकतीस। इससे पहले जो सवाल आया था ये आपके जी सेट उनतीस का आया था, उसमें मैंने ये सारे बताए थे आपको। जी सेट इकतीस है, ये फेब 2019 में इसरो का संचार उपग्रह है। लॉन्च जो हुआ है रॉकेट, उसका नाम है एरियंस फाइव वी सी है। कहाँ पर लॉन्च हुआ है? तो ये कोरोरू ई एल ए तीन फ्रेंच गुआना से ये लॉन्च हुआ है। और बात करूं जी सेट इलेवन की, तो ये दिसंबर 2018 में फ्रेंच गुआना से हुआ है। जी सेट उनतीस और सात ए ये 2018 में हुए हैं, छत्तीस धवन इंडिया से लॉन्च हुए हैं उनतीस और सात ए। जी सेट इकतीस आपके 2019 में हुआ है, ये भी फ्रेंच गुआना में आपको जो पूछा था इस वाले आंसर का। अगला सवाल यहाँ पर जी सेट तीस की बात करें तो ये 2020 में हुआ है फ्रेंच गुआना में। तो 2020 में जी सेट थर्टी, 2019 में जी सेट थर्टी वन और बाद में जी सेट ट्वेंटी नाइन ये 2018 में छत्तीस धवन से जो लॉन्च हुआ था। अगला सवाल देखिएगा, वन उन्मूलन को रोकने के लिए किस पर्यावरणविद को शांति का नोबेल प्राइज दिया गया था? सवाल में थोड़ी लैंग्वेज चेंज थी, कमेंट करके बताना सेकंड शिफ्ट वाले कैंडिडेट एग्जैक्ट क्या सवाल पूछा गया था। तो वन उन्मूलन को रोकने के लिए जो पर्यावरणविद हैं जिन्होंने एक आंदोलन चलाया था, ग्रीन बेल्ट आंदोलन है, ये केन्या से हैं, वंगारी मथाई को दिया गया है 2004 में शांति का नोबेल प्राइज, जो कि पहली अफ्रीकी महिला है नोबेल पुरस्कार पाने वाली। अगला सवाल, कैल्शियम ऑक्साइड का आपको अन्य नाम सभी को पता होना चाहिए, इसे बिना बुझा हुआ चूना या फिर क्विक लाइम कहा जाता है, कैल्शियम ऑक्साइड सी ए ओ। बात करूं यहाँ पर मैं, इससे पहले एनटीपीसी के एग्जाम में आया हुआ सवाल है, लाइम वाटर है, चूने का पानी है, ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड हो जाएगा। इसका अन्य नाम दोस्तों बुझा हुआ चूना भी है। अन्य इंपॉर्टेंट यौगिक जिनका नाम आपको पता होना चाहिए, अन्य नाम जैसे साधारण नमक एन ए सी एल है, सोडियम क्लोराइड, बेकिंग सोडा ये हो जाएगा आपके sodium bicarbonate N A H C O three, धावन सोडा सोडियम कार्बोनेट हो जाएगा, कास्टिक सोडा एन ए ओ एच हो जाएगा, सुहागा, लाल दवा केमनोफोर फिटकरी, ये सभी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कास्टिक पोटास है के ओ एच, कास्टिक सोडा है एन ए ओ एच। विरंजक चूर्ण बहुत बार पूछा जाता है, तो ये C A O C L two हो जाएगा, विरंजक चूर्ण हो जाएगा। और जिप्सम का है calcium sulphate two H two O है, प्लास्टर ऑफ पेरिस है calcium sulphate half H two O है, चौक का कैल्शियम कार्बोनेट, चूना पत्थर कैल्शियम कार्बोनेट, संगमरमर कैल्शियम कार्बोनेट। अगला सवाल देखिएगा, उस्ताद अहमद लाहौरी के द्वारा डिजाइन किया गया कौन सा स्मारक है जो कि उन्नीस सौ तिरासी में यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में शामिल साइट है? तो उन्नीस सौ तिरासी में यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में शामिल कौन सी साइट है जिसको डिजाइन किया था उस्ताद अहमद लाहौरी ने? तो ये ताजमहल के हो जाएंगे वास्तुकार थे उस्ताद अहमद लाहौरी, और ताजमहल को उन्नीस सौ तिरासी में यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया। अब देखिए उन्नीस सौ तिरासी में और अन्य कौन से भारत के स्थल को यूनेस्को के विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया? तो उन्नीस सौ तिरासी में अजंता, एलोरा, आगरा फोर्ट, इन तीन स्थलों को साथ ही साथ ही ताजमहल, तो चार स्थलों को यूनेस्को के विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया है। अन्य इंपॉर्टेंट फैक्ट की बात करूं तो उन्नीस सौ चौरासी में सूर्य मंदिर और फिर महाबलीपुरम को उन्नीस सौ चौरासी में यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया है। सवाल यहाँ से पूछे जा रहे हैं, इससे पहले एनटीपीसी में आया हुआ सवाल है कि उन्नीस सौ सतासी में किसे शामिल किया गया था, और आज पूछ लिया कि उन्नीस सौ तिरासी में, तो ये भी इंपॉर्टेंट हो जाती है कि उन्नीस सौ चौरासी में किसको शामिल किया है, कौन से स्थल को, सूर्य मंदिर है, महाबलीपुरम है। उन्नीस सौ पचासी में ये काजीरंगा है जो नेशनल पार्क है, मानस हो गया, केवलादेव हो गया, ये उन्नीस सौ पचासी में। उन्नीस सौ छियासी में किया गया है। तो ये आपके चर्च है जो गोवा का, खजुराहो मोन्यूमेंट्स है, फतेहपुर सीकरी है, हम्पी है, ये उन्नीस सौ छियासी में हुए हैं। सत्तासी में जो एनटीपीसी में आया हुआ सवाल है जिसमें आपका सही आंसर था वो एलिफेंटा की गुफा थी। और फिर यहाँ पर इसको इसको किया गया तो ये पड्डकल को किया गया कर्नाटक में जो मोन्यूमेंट है, और ग्रेट लिविंग चोला टेम्पल जो तीन टेम्पल कल ही आपने कवर किए होंगे, और सुंदरबन नेशनल पार्क है वेस्ट बंगाल में, तो इन सभी को उन्नीस सौ सत्तासी में किया है। और लेटेस्ट की बात करूँ, आप देखिए कमेंट करके बताने यहाँ पर ताकि मेरे को पता चले कितने कैंडिडेट कंटिन्यू वीडियो देखते हैं कि यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भारत के कितने स्थल सम्मिलित है, ज़रूर कमेंट करना। दो हज़ार उन्नीस में जयपुर को किया है, दो हज़ार अट्ठारह में मुंबई को किया गया है, दो हज़ार सत्रह में अहमदाबाद को किया गया है। अगला सवाल देखिएगा, कौन सा वीडियो फॉर्मेट नहीं है? ये अभी प्रीवियस शिफ्ट से बार बार रिपीट हो रहा सवाल, इससे पहले ऑडियो फॉर्मेट का आया था, आज वीडियो फॉर्मेट का आ गया, कौन सा नहीं है ये आपको पूछा है। तो जेपीईजी तो सभी को पता ही होगा, आपने फॉर्म वगैरह भरते हो तो वहाँ पर आता है कि जेपीजी फॉर्मेट या जेपीईजी फॉर्मेट में आपको इमेज अपलोड करनी, तो ये तो ये इमेज का फॉर्मेट हो जाएगा। आपको पूछा वीडियो फॉर्मेट नहीं है तो ये नहीं है, बाकी M P four dot M O V ये कल ही मैंने आपको बताया था। बाकी एक बार फिर मैं आपको बता देता हूँ, देखिए जेपीईजी की फुल फॉर्म काफ़ी इंपॉर्टेंट आने वाले शिफ्ट के लिए जरूर पूछा जा सकता है, जॉइंट फोटोग्राफिक एक्सपर्ट ग्रुप हो जाएगा। बाकी अन्य देखिए जो फॉर्मेट है, एक्सटेंशन है, ऑडियो वीडियो हो गया, इमेज हो गया, ये ज़रूर देख लेना। वीडियो की बात करूँ तो प्रमुख एक्सटेंशन जो फॉर्मेट रहते हैं वो M P four, M four P ये एक ही हो जाते हैं। एम फोर वी, वी देखेंगे तो वहाँ पर वीडियो आप एक थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाना। डब्ल्यू ई बी एम ये भी वीडियो है, M P G, M P two video, M P E G ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम आया हुआ सवाल एस एस सी में। जो मूवीज़ रहती हैं वो कौन से फॉर्मेट में रहती है, तो ज़्यादातर ये एम पी ई जी फॉर्मेट में रहती हैं। बात करूँ M O V video, F L V, S W F, W M V, H T M L five, M K V, ये सभी वीडियो के एक्सटेंशन हो जाते हैं।
बात करूं दोस्तों मैं इमेज फाइल के फॉर्मेट की, तो टी I F F है। देखिए ऑडियो को आ गया, वीडियो को आ गया, अब आने वाले सेट में इमेज का आ सकता है, तो टी I F F है, पी एन जी है। देखिए पी एन जी की फुल फॉर्म भी इंपॉर्टेंट है, तो पोर्टेबल नेटवर्क ग्राफिक्स है, रो हो गया, P S D, E A P S, J P E G, GIF है, ये सभी जिफ फाइल वगैरह इमेज फाइल की फॉर्मेट रहती हैं। और बाकी यहाँ पर आपकी ये वीडियो को पूछा गया था, और आपके लिए होमवर्क क्या, आप जो भी ऑडियो फाइल है ना वो एक बार देख लेना। अगला सवाल देखिए, काला पानी किस जेल का अन्य नाम है? तो काला पानी ही ये सेल्यूलर जेल है, इसका नाम है पोर्ट ब्लेयर, अंडमान निकोबार में स्थित है। अठारह सौ छियानवे से लेकर उन्नीस सौ छह तक ये निर्मित हुआ है। और ये दोस्तों काला पानी जो सेल्यूलर जेल है, इसका प्रयोग अंग्रेजों के द्वारा भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के जो सेनानी हैं उनको कैद रखने के लिए बनाई गई थी। लक्षद्वीप में कौन सी भाषा बोली जाती है? तो मलयालम भाषा है, ऑफिशियल लैंग्वेज है लक्षद्वीप की। अन्य जो भी यूटी है उनकी ऑफिशियल लैंग्वेज की बात करूं तो यहाँ पर मैं अंडमान निकोबार की है हिंदी और इंग्लिश है, चंडीगढ़ की ये आपकी इंग्लिश है, दादर एवं नगर हवेली दमन दीव की है गुजराती, कोंकणी, मराठी है, दिल्ली की हिंदी इंग्लिश हो जाएगी, लक्षद्वीप की मलयालम जो पूछा था, जम्मू कश्मीर की कश्मीरी डोगरी, जम्मू कश्मीर की लद्दाख की हिंदी इंग्लिश है, पुदुचेरी की तमिल फ्रेंच, ये भाषाएं रहती हैं। अब देखिए अन्य जो राज्य हो जाते हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। गोवा की कोंकणी है, बहुत बार एग्जाम में आता है। सिक्किम, मेघालय, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश की ऑफिशियल लैंग्वेज इंग्लिश है। केरला मलयालम, महाराष्ट्र की मराठी, मिजोरम की मिजो, कर्नाटक की कन्नड़ है। अगला सवाल देखिए, मलखंब किस राज्य का स्पोर्ट है जो उसका राज्य खेल है दो हज़ार तेरह में घोषित हुआ है? तो ये मध्य प्रदेश का है, राज्य खेल है मलखंब। और बाकी मार्शल आर्ट से एग्जाम में ज़रूर आने वाले स्टेप में मैं बोलता हूँ कि हंड्रेड परसेंटेज सवाल आएगा यहाँ से, यहाँ से शुरुआत हो चुकी है, जैसे कि मलखंब का पूछ लिया है। तो मार्शल आर्ट को आपको देखना है। लाठी है पंजाब और पश्चिम बंगाल की, लाठी पंजाब और पश्चिम बंगाल की। कलरीपायट्टू है केरला का, जो कि भारत में सबसे पुराना मार्शल आर्ट है, कलरीपायट्टू केरला का। इसकी pdf भी मैंने आज टेलीग्राम पर शेयर की, जरूर देख लेना मार्शल आर्ट की और प्रमुख इंपॉर्टेंट नृत्य की जो सभी एग्जाम में पूछे हुए हैं। तो ये लाठी पंजाब, कलरीपायट्टू केरला का, थोडा है हिमाचल प्रदेश का, सिलंबम है तमिलनाडु का, और इस सिलंबम को कुट्टू वर्षाई भी कहा जाता है, तो ये तमिलनाडु का है। गटका पंजाब का, कहाँ का? गटका पंजाब का है। एबुवन कुश्ती है मिजोरम की, सभी इंपॉर्टेंट है। मुष्टि युद्ध यूपी की है, परिखंडा बिहार की, मर्दानी महाराष्ट्र की है। फिर बात करूं कट्ठी समूह आंध्र प्रदेश की है, वर्मा कलाई तमिलनाडु की, ये सभी मार्शल आर्ट है। पाइका उड़ीसा के एग्जाम में पूछा हुआ, पाइका और थांगटा बहुत बार पूछा जाता है, थांगटा मणिपुर, पाइका उड़ीसा। और ह्यूएन लैंगलॉन मणिपुर का है। ह्यूएन लैंगलॉन में दो मुख्य घटक होते हैं, थांगटा इसके ही प्रकार हो जाएगा तो ये मणिपुर का हो जाएगा। सरित सारक भी इसमें आ जाता है। इस्क्वे है, ये मध्य एशियाई मार्शल आर्ट है जो कश्मीर में तलवार से लड़ने वाला है, वो इस्क्वे है। तो ये सभी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगला सवाल देखिएगा, सवाल ये है कि अप्रैल 2019 में इसरो के द्वारा 28 इंटरनेशनल सैटेलाइट कहां से लॉन्च किए गए हैं? तो टोटल 28 इंटरनेशनल सैटेलाइट हैं इसरो ने। देखिए आज दो सवाल पूछे गए, एक तो जी सैट थर्टी वन वाला पूछा गया था, एक ये पूछा गया है। तो इसरो ने अप्रैल 2019 में जो 28 इंटरनेशनल सैटेलाइट लॉन्च किए, साथ ही साथ एक इंडिया का सैटेलाइट था जो launch vehicle P S L V C forty five से लॉन्च हुए थे। इंडिया का इमिसेट था, 28 इंटरनेशनल थे, वो कहाँ से हुए? तो ये सतीश धवन स्पेस सेंटर, ये श्री हरिकोटा से सभी लॉन्च किए गए हैं। और इसमें जो इंडिया का इमिसेट था एक जासूसी उपग्रह है। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं, सवाल नंबर 16। तो यहाँ पर ये पूछा गया था कि अवैध तरीके से हिरासत में लिए गए व्यक्ति को रिहा करने के लिए कौन सी रिट लगाई जाती है। तो कल आपके सवाल आया था रिट वाला और उसमें मैंने पांचों रिट बताई थी। आज आपको परिभाषा पूछ ली है कि अवैध तरीके से हिरासत में लिए गए व्यक्ति को रिहा करने के लिए, तो ये हेबियस कार्पस है, हिंदी में बोले तो बंदी प्रत्यक्षीकरण है। इसमें ये होता है कि जब किसी व्यक्ति को हिरासत में लेकर जेल में रखा जाता है और हिरासत में लेने के 24 घंटे के भीतर उसे मजिस्ट्रेट के समक्ष पेश नहीं किया जाता है तो उस केस में ये रिट याचिका दायर होती है, हेबियस कॉर्पस हो जाएगी। और जो कल आपके पूछा गया था कौन से आर्टिकल में है रिट है, तो ये संविधान के आर्टिकल 32 में है सर्वोच्च न्यायालय में रिट, और उच्च न्यायालय में है आर्टिकल 226 में। पांच प्रकार की रिट याचिका है, बंदी प्रत्यक्षीकरण हो गई, परमादेश हो गया, उत्प्रेषण, निषेधाज्ञा, अधिकार पृच्छा। इसमें आपके आज बंदी प्रत्यक्षीकरण का पूछ लिया है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अधिकार पृच्छा, तो अधिकार पृच्छा क्या है? तो ये होता है कि जब न्यायालय को लगता है कि कोई व्यक्ति ऐसे पद पर नियुक्त हो गया है जिसका वो हकदार नहीं है, जिसमें योग्यता नहीं है और ऐसे पद पर कोई व्यक्ति नियुक्त हो गया है, तो उस केस में न्यायालय वो अधिकार पृच्छा है वो जारी करता है और उस व्यक्ति को पद पर कार्य करने से रोक देता है। इसमें एक निषेधाज्ञा भी है, तो ये स्टे ऑर्डर वाला हो जाएगा। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं, सवाल नंबर 17। 1909 में महात्मा गांधी ने कौन सी पुस्तक में लिखा था कि अगर भारतीय अंग्रेजों का साथ न दें तो ब्रिटिश शासन है वो जल्दी खत्म हो सकता है। तो भारतीय अंग्रेजों का शासन साथ न देने के केस में 1909 में यदि आपको पता होगा महात्मा गांधी ने एक बुक लॉन्च की थी, मैंने एक्स्ट्रा फैक्ट में बहुत बार बताई है। तो 1909 में ये हिंद स्वराज पुस्तक उन्होंने पब्लिश की थी, तो आपको हिंद स्वराज करेक्ट करना था। इंग्लिश में इंडियन होम रूल भी कहा जाता है। अन्य जो इंपॉर्टेंट बुक्स हो जाती है, एक तो इनकी ऑटोबायोग्राफी है महात्मा गांधी जी की, वो नाम है माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ, 1927 में लिखी गई है। हिंद स्वराज 1909 में। बात करूं सत्याग्रह इन साउथ अफ्रीका 1924 में और इसे इंग्लिश में ट्रांसलेट 1928 में। ट्रस्ट इज गॉड और ट्रस्टीशिप, ये सभी महात्मा गांधी जी के द्वारा लिखित है। प्रत्येक शिफ्ट में गांधी जी का एक न एक सवाल आ ही रहा है। दक्षिण अफ्रीका से आने के बाद गांधी जी ने किस यूनिवर्सिटी के ओपनिंग सेरेमनी में स्पीच दिया था? ये सेकंड सवाल आ जाएगा गांधी जी का, तो ये हो जाएगी बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी है। जिन भी कैंडिडेट रेगुलर एनालिसिस देखते हैं उनको आंसर ये पता ही होगा। रिपीट हुआ फिर सवाल ये, दक्षिण अफ्रीका से आने के बाद गांधी जी ने जो यूनिवर्सिटी में सबसे पहले स्पीच दिया था, भाषण दिया था, वो बी एच यू में दिया था। कब की बात है? 1916 की बात है। 4 फेब 1916 को यहाँ पर बी एच यू का उद्घाटन हुआ था, उसमें उनको आमंत्रित किया गया था।
बीएचयू के संस्थापक कौन है? तो फाउंडर है मदन मोहन मालवीय, एनी बेसेंट, रामेश्वर सिंह और सुंदरलाल। भारत में United Nations Environment Programme UNEP का हेड ऑफिस कहाँ पर है? तो भारत में ये नई दिल्ली में हो जाएगा। वैसे यूएनईपी का जो मुख्यालय वो नैरोबी केन्या में है। अगला सवाल देखिए, विलयन में हाइड्रोजन आयन की सांद्रता मापने के लिए किसका प्रयोग होता है? तो विलयन में हाइड्रोजन आयन की सांद्रता मापने के लिए ये ऑप्शन दिए गए थे, तो पीएच स्केल का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट देखिए, भारत में प्रथम क्रिकेट क्लब की स्थापना कब हुई? आपको पूछा है कलकत्ता क्रिकेट क्लब की स्थापना कब हुई है? तो सत्रह सौ बानवे में की गई है। और दुनिया का पहला क्रिकेट क्लब कौन सा? तो ये हैम्बल्डन है, जो सत्रह सौ साठ में उसकी स्थापना हुई थी। और विश्व प्रसिद्ध जो मैरी लेबॉन क्रिकेट क्लब है एमसीसी, इसकी स्थापना सत्रह सौ सत्तासी में हुई थी, जो एग्जाम में पूछा हुआ सवाल है। अगला सवाल देखिए यहाँ पर, सन माइक्रोसिस्टम जिसे दो हज़ार नौ में ओरेकल कंपनी ने अधिकृत कर लिया था, खरीद लिया था, उसके संस्थापक कौन थे? जो भारतीय संस्थापक थे वो यहाँ पर मेंशन किया हुआ था, तो विनोद खोसला आपको करेक्ट करना था। बाकी इसके अलावा जो इनके को फाउंडर है स्कॉट मैकनली हैं और फिर यहाँ पर एंडी हैं, बिल जॉय, ये चार फाउंडर हैं। उन्नीस सौ बयासी में स्थापित हुआ था और दो हज़ार नौ में ओरेकल ने उसको खरीद लिया था। एक आपके ट्रेन से पूछा गया कि लुम्बिनी, बोध गया, वाराणसी और कुशीनगर जो बौद्ध स्थल है उनकी यात्रा करने के लिए आईआरसीटीसी के ने कौन सी टूरिस्ट ट्रेन संचालित कर रही है? तो ये आपके हो जाएगी महापरिनिर्वाण एक्सप्रेस है, जो कि दो हज़ार सात से संचालित की जा रही है आईआरसीटीसी के द्वारा। इसकी फुल फॉर्म जरूर देख लेना आईआरसीटीसी की, Indian Railway Catering and Tourism Corporation हो जाएगी। और ये आठ डे सात नाइट की स्पिरिचुअल टूर हो जाएगा। तो आपको एक्सप्रेस का नाम पूछा था, महापरिनिर्वाण एक्सप्रेस। अगला सवाल देखिए, तेंदु प्लास और अमलतास बैल खैर किस प्रकार के वनों के उदाहरण है? तो तेंदु थे, बैल है, अमलतास है, ये दोस्तों है उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन में, ये शुष्क पर्णपाती वन के उदाहरण हो जाएगी। तो जितने भी वनों के प्रकार हैं उनके उदाहरण जरूर देख लेना, एग्जाम में सवाल आ रहे हैं यहाँ से भी। स्वराज पार्टी की स्थापना मोतीलाल नेहरू के साथ किसने की थी? तो ये चित्तरंजन दास और मोतीलाल नेहरू जी ने उन्नीस सौ तेईस में स्वराज पार्टी की स्थापना की थी। एग्जाम में पूछा हुआ सवाल है कि सेक्रेटरी कौन थे? तो मोतीलाल नेहरू थे स्वराज पार्टी के सचिव। अठारह सौ आठ में पहली बार द्रव्य का परमाणु सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया? यहाँ पर बता दो इस सवाल में लैंग्वेज चेंज थी, लेकिन आंसर आपका जॉन डाल्टन था। जॉन डाल्टन का परमाणु सिद्धांत से सवाल पूछा गया जो अठारह सौ आठ में इन्होंने प्रस्तुत किया था। तो डाल्टन के परमाणु सिद्धांत ने द्रव्यमान के संरक्षण के नियम और निश्चित अनुपात के नियम की व्याख्या की है और उन्होंने बताया कि परमाणु सिद्धांत के अनुसार सभी द्रव्य जो तत्व, यौगिक, मिश्रण कोई भी हो चाहे वो सूक्ष्म कणों से बने होते हैं जिन्हें परमाणु कहा जाता है। तो जॉन डाल्टन के सिद्धांत से आपका सवाल था। अगला सवाल देखिए, केंद्रीय मानव संसाधन एवं विकास मंत्रालय के द्वारा जारी किस पोर्टल के माध्यम से छात्रों और शिक्षकों के बीच सहज और परेशानी मुक्त बातचीत को सुलभ बनाया गया है? तो ये आपके पूछा गया था दीक्षा ई लर्निंग पोर्टल से सवाल पूछा गया था, जो स्पेशली शिक्षकों के लिए है, टीचर के लिए है। एचआरडी ने इसे 5 सितंबर 2017 को शुरुआत की थी इस पोर्टल की। दीक्षा का मतलब जो डिजिटल साक्षरता पोर्टल है। अगला सवाल देखिए यहाँ पर मौलिक अधिकार किस देश के संविधान से लिए गए हैं? इजी सवाल संयुक्त राज्य अमेरिका से लिए गए हैं। फंडामेंटल राइट्स हैं। बात करूं मैं नीति निर्देशक सिद्धांत है तो ये आयरलैंड से लिए गए हैं। और फिर यहाँ पर बात करें मौलिक कर्तव्य हैं जो ड्यूटीज हैं वो U double S R Russia से ली गई हैं। ऑस्ट्रेलिया से क्या लिया गया है? प्रस्तावना की भाषा और समवर्ती सूची के प्रावधान है। आपातकाल के ये दिए गए हैं जर्मनी से। और संविधान संशोधन की प्रक्रिया है बहुत बार पूछा जाता है, दक्षिण अफ्रीका से लिए गए। ब्रिटेन से क्या लिया गया है? संसदात्मक शासन प्रणाली और एकल नागरिकता। फिर आपके ये बायोग्राफी की पूछा था कि the nice guy who finished first किस किसकी बायोग्राफी है? तो ये हो जाएगी राहुल द्रविड़ की बायोग्राफी है, जिसको लिखा गया है देवेंद्र प्रभु देसाई का। तो देवेंद्र प्रभु देसाई के द्वारा लिखित जो बायोग्राफी है नाम है the nice guy who finished first है, ये किन की बायोग्राफी है? राहुल द्रविड़ की आत्मकथा है। अगला सवाल देखिएगा यहाँ पर सवाल नंबर तीस, देवकी नंदन खत्री के द्वारा लिखित प्रथम आधुनिक हिंदी उपन्यास कौन सा है? तो ये मॉडर्न फर्स्ट जो हिंदी उपन्यास है वो हो जाएगा आपके चंद्रकांता है, जो देवकी नंदन खत्री के द्वारा पब्लिश किया गया है अठारह सौ अट्ठासी में। और अन्य रचनाएं जो देवकी नंदन खत्री की है वो चंद्रकांता संतति है, काजार की कोठरी, नरेंद्र मोहिनी, कुसुम कुमारी, वीरेंद्र वीर, गुप्त गोदना, कठोरा भर और भूतनाथ है। ये देवकी नंदन खत्री के द्वारा लिखित रचनाएं हैं। आपको पूछा था मॉडर्न हिंदी नोवेल का प्रथम जो उनका था देवकी नंदन खत्री के द्वारा लिखित वो चंद्रकांता हो जाएगा। एक आपके सवाल था दलितों के लिए 1930 में किसने पृथक निर्वाचन की मांग की थी? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की अंबेडकर के द्वारा ये मांग रखी गई थी पृथक निर्वाचन की। और फिर मैं बात करूं पूना समझौता है वो भीमराव अंबेडकर और महात्मा गांधी के मध्य पुणे की यरोदा सेंट्रल जेल में हुआ था। कब हुआ था? 1932 में हुआ था। इसके तहत ये पृथक निर्वाचक मंडल को समाप्त कर दिया गया था और दलित वर्गों के लिए आरक्षित सीटों की संख्या है वो प्रांतीय विधानमंडल में इकहत्तर से बढ़ाकर एक सौ सैंतालीस और केंद्रीय विधायिका में कुल सीटों की अट्ठारह परसेंटेज कर दी गई थी। नेक्स्ट में देखिए कौन कैबिनेट मंत्री नहीं होता है, तो ये ऑप्शन था कैबिनेट मंत्री में इसमें राज्य मंत्री नहीं होते हैं, बाकी सभी होते हैं। राष्ट्रीय जलमार्ग दो, ये भी फिर रिपीट हुआ सवाल, ब्रह्मपुत्र नदी से ये निकलता है। राष्ट्रीय राजमार्ग सॉरी जल मार्ग दो की बात हो रही है, वाटरवे की बात हो रही है, तो नेशनल वाटरवे टू है, ये आठ सौ इक्यानवे किलोमीटर लेंथ है, बांग्लादेश बॉर्डर पर है और धुबरी और सदिया असम में ये स्थित है नेशनल वाटरवे टू। बात करूं नेशनल वाटरवे वन की तो ये प्रयागराज हल्दिया वाला है, ये कहाँ से? धुबरी और सदिया असम में नेट, नेशनल वाटरवे टू है। नेशनल वाटरवे वन है प्रयागराज, हल्दिया, गंगा, भागीरथी, हुगली, ये तीन नदियाँ यहाँ से हैं। नेशनल वाटरवे ती है तीन है कोलम, कोझिकोड केरला में है। इनकी लेंथ भी एग्जाम में पूछा हुआ एनटीपीसी में सवाल है, तो लेंथ भी आप जरूर देख लेना इन तीनों ही नेशनल वाटरवे की। अगला सवाल देखिएगा कौन सा यौगिक है वो तीन सौ तिहत्तर केल्विन टेम्परेचर पर गर्म करने पर कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट में बदल जाता है और उसका उपयोग किया जाता है खिलौने सजावटी सामान बनाने में किया जाता है। तो ये जिप्सम आपको करेक्ट करना था, जिसको यदि आप तीन सौ तिहत्तर केल्विन पर गर्म करेंगे तो ये कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट का मतलब है पीओपी का फॉर्मूला है, उसमें कन्वर्ट हो जाएगा और पीओपी का उपयोग खिलौना बनाने में किया जाता है। तो जिप्सम इसका करेक्ट हो जाएगा, ये जिप्सम का फॉर्मूला है। एक आपके सवाल पूछा गया था राष्ट्रीय सामाजिक सहायता योजना कौन सी है, ये आपके ऑप्शन दिए गए थे, कमेंट करके बताना इसमें से कौन सी योजना है। नेक्स्ट देखिए नेशनल जो ट्यूबरक्लोसिस है टीबी कंट्रोल प्रोग्राम भारत में कब लॉन्च हुआ था? तो टीबी कंट्रोल प्रोग्राम है ये उन्नीस सौ बासठ में भारत में लॉन्च हुआ है और भारत का लक्ष्य जो टीबी के उन्मूलन का है, टीबी के नियंत्रण और उन्मूलन का है, वो दो हज़ार सत्रह में रखा गया था, दो हज़ार पच्चीस तक टारगेट रखा गया है। ये आपको याद में रखना, दो हज़ार पच्चीस तक टीबी उन्मूलन का लक्ष्य रखा गया है। एक आपके इस टाइप से सवाल पूछा गया था कि फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार इक्कीस में कितने किलोमीटर नेशनल हाईवे का लक्ष्य रखा गया है, तो ये ऑप्शन थी, कमेंट करके बताना इसका क्या एग्जैक्ट आंसर होने वाला है। और ये कुछ एग्जैक्ट सवाल नहीं मिले हैं, सवाल तो इस प्रकार पूछे गए थे, जैसे कि एक ये पूछा गया था आपकी एनपीसीआईएल के द्वारा किस देश के साथ मिलकर P H W R atomic energy है इसकी शुरुआत की गई है, तो इसका भी एग्जैक्ट सवाल आंसर सवाल नहीं मिला। I think इसका आंसर रशिया होना चाहिए, बाकी आप कमेंट करके बताना क्या था एग्जैक्ट। एक था आपकी आयन का गुण कौन सा नहीं होता है, ये प्रॉपर्टी थी। और एक महिलाओं के स्वरोजगार या फिर सशक्तिकरण दिया था कि कौन सी योजना शुरुआत की गई है, तो ये हो सकता है स्वयं सहायता समूह। तो इस प्रकार आपके कुछ तीन चार सवाल में डाउट है, लेकिन एग्जैक्ट ये सवाल पूछे गए थे, तो चालीस सवाल मैंने आपको बता दिए हैं जो सेकंड शिफ्ट में पूछे गए थे। अब बढ़ते हैं प्रथम पारी की ओर। प्रथम शिफ्ट का वैसे आधा घंटे का एक अलग से वीडियो बनाया हुआ है, यदि आपने नहीं देखा देख सकते हो, इसमें मैं थोड़ा ब्रीफली कवर करूंगा। तो इन सभी कैंडिडेट का बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने रियल और ऑथेंटिक सवाल वो टेलीग्राम पर सेंड किए हैं। तो देखिएगा यहाँ पर पहली शिफ्ट का पहला सवाल, तो सवाल ये पूछा गया है टकला मकान मरुस्थल कहाँ पर है, तो ये है दोस्तों शिजियांग चाइना में है। विश्व के मरुस्थल जो अन्य मरुस्थल है इंपॉर्टेंट है आने वाले शिफ्ट के लिए, वो जरूर देख लेना। गोबी मरुस्थल एनटीपीसी में आया हुआ है, मंगोलिया में है। आपको टकला मकान पूछा था, ये चाइना में है। गोबी मंगोलिया हो गया। न्यूबियन मरुभूमि है, ये आपकी सूडान सूडान में हो जाएगी। फिर बात करूँ कालाहारी मरुस्थल है, तो कालाहारी मरुस्थल है ये दक्षिणी अफ्रीका में है, बोत्सवाना में हो जाएगा। और फिर आपकी बात करें अपन सबसे सहारा मरुस्थल उत्तरी अफ्रीका में है, अटाकामा चिल्ली में है, और अल्गेजीरा रेगिस्तान सूडान में है, पेटागोनिया है अर्जेंटीना में, रुब अल खाली है सऊदी अरब में, और सोनोरान है मैक्सिको में। किस संविधान संशोधन के दौरान नीति निर्देशक तत्वों को मूल अधिकारों पर वरीयता प्रदान की गई थी? तो ये बयालीसवें संविधान संशोधन नाइनटीन सेवेंटी के तहत जो भी डीपीएसपी नीति निर्देशक तत्व हैं उनको मूल अधिकारों पर वरीयता दी गई है, उसकी तुलना में वरीयता दी गई है। ये बयालीसवें संविधान संशोधन जिसको मिनी संविधान, लघु संविधान बोला जाता है। बाद में यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने इसको अवैध भी माना है जो वरीयता दी गई है। और फिर मैं बात करूँ यहाँ पर इस संविधान संशोधन की, तो ये बयालीसवां संविधान संशोधन है, लघु संविधान। यह स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश को प्रभावी बनाता है और इसके तहत भाग चार क में नागरिकों के लिए मौलिक कर्तव्य और प्रस्तावना में तीन शब्द हैं, बहुत बार पूछा जाता है, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता शामिल किए गए हैं। दक्षिण गांधी जी ने दक्षिण अफ्रीका में रहते हुए कौन सा अखबार जारी किया था? तो ये इंडियन ओपिनियन 1903 में। भूमध्य सागर का सबसे बड़ा द्वीप आपको पूछा है तो ये सिसिली द्वीप हो जाएगा, सबसे बड़ा द्वीप भूमध्य सागर का। एक सवाल पूछा गया है कि मोबाइल टावर से निकलने वाले रेडिएशन के लेवल को अपने क्षेत्र में जांच करने के लिए कौन सा वेब पोर्टल लॉन्च किया है संचार विभाग ने? तो ये तरंग संचार वेब पोर्टल 2017 में लॉन्च हुआ था, मोबाइल टावर से निकलने वाले रेडिएशन को मेजर करने के लिए। अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र, अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र पूछ लिया तो ये लोस बनोस में है, फिलीपींस में है। बाकी केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान आ जाए तो आपको कटक करना होगा। केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान आया हुआ सवाल है शिमला। केंद्रीय वन अनुसंधान देहरादून। और ये सभी अनुसंधान संस्थान है, जरूर देख लेना, अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय। फिर एक आपके सवाल पूछा गया था पथेर पंचाली उपन्यास के लेखक कौन है? तो इनके लेखक कौन है? तो ये हो जाएंगे विभूति भूषण बंदोपाध्याय इस उपन्यास के लेखक है। फिर इस उपन्यास पर आधारित एक फिल्म है वो भी बनाई गई थी, पथेर पंचाली 1955 में ये मूवी रिलीज हुई थी। इनके डायरेक्टर बहुत बार पूछा जाता है सत्यजीत राय हो जाएंगे। अगला सवाल देखिए यहाँ पर गैलापागोस द्वीप समूह किस वैज्ञानिक की खोज से संबंधित है? तो ये चार्ल्स डार्विन की खोज से संबंधित है गैलापागोस द्वीप समूह। नेक्स्ट वन देखिए यहाँ पर एशियाई सिंह कहाँ पाए जाते हैं? तो गिर नेशनल पार्क गुजरात में पाए जाते हैं। ये सिर्फ यहीं पर पाए जाते हैं, इसलिए इसे भारतीय शेर भी कहा जाता है, जो लुप्त प्राय प्रजाति है। गिर नेशनल पार्क में एशियाटिक लॉयंस पाए जाते हैं। अगला सवाल देखिए यहाँ पर इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र कहाँ पर है? तो ये न्यू दिल्ली में है इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र। गल्फ स्ट्रीम का उद्गम कहाँ से होता है? तो गल्फ ऑफ मैक्सिको से इसका उद्गम होता है। ये अटलांटिक ओशियन की करंट है, मतलब जलधारा हो जाएगी। किस सागर की है? गल्फ स्ट्रीम है, तो अटलांटिक ओशियन की गर्म जलधारा है। और बाकी बात करूं अन्य जो महासागरीय धाराएं हैं उसमें आपके जो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं एनालिसिस के लिए, तो ये क्रूशियो जलधारा है, गर्म जलधारा प्रशांत महासागर की है। अलास्का प्रशांत महासागर गर्म है। एलनिनो जलधारा बहुत बार पूछा जाता है, ये भी प्रशांत महासागर की गर्म जलधारा है। एलनिनो की बात करूँ तो ये आपके इक्वाडोर और पेरू देशों के तटीय इलाके हैं, वहाँ पर ये जलधारा घटित होती हैं। अन्य सभी एटलिंज है, फ्लोरिडा है, एरमिंजर है, ये आप pdf फाइल में जरूर देख लेना। अगला सवाल देखिए 2007 में शांति का नोबेल प्राइज किसे मिला है? तो 2007 में जो शांति का नोबेल प्राइज दिया गया ये संयुक्त रूप से दिया गया है। एक तो जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल को दिया गया है, साथ ही साथ यहाँ पर अल्बर्ट अर्नोल्ड को मिला है शांति का नोबेल प्राइज 2007।
में। और भारतीय को जो नोबेल प्राइज दिया गया है आने वाले शिफ्ट के लिए यहाँ से सवाल हंड्रेड परसेंटेज बनेगा। इसकी pdf फाइल भी है टेलीग्राम चैनल पर, देख लेना नोबेल प्राइज की। तो रविंद्रनाथ टैगोर को सबसे पहले दिया गया था 1913 में साहित्य का नोबेल है गीतांजलि रचना के लिए। 1930 में जो फिजिक्स का दिया गया है वो सर चंद्रशेखर वेंकट रमन को दिया गया है। हरगोविंद खुराना को चिकित्सा के क्षेत्र में उन्नीस सौ अड़सठ में मिला है। मदर टेरेसा को उन्नीस सौ उन्यासी में शांति के क्षेत्र में भारतीय महिला जिन्हें नोबेल पुरस्कार मिला है, प्रथम महिला। और अमर्त्य सेन को अर्थशास्त्र में उन्नीस सौ अट्ठानवे में। और फिर बात करूँ वी एस नाउपल को 2001 में साहित्य के क्षेत्र में। और फिर कैलाश सत्यार्थी को ये 2014 में लेटेस्ट मिला है शांति के क्षेत्र में। अगला सवाल देखिए, सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज किसने विकसित की थी? तो सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है ये दोस्तों डेवलप की गई है डेनिस रिच के द्वारा उन्नीस सौ बहत्तर और तिहत्तर में। और इससे पहले एग्जाम में पूछा हुआ सवाल है, ये पूछा गया था आपकी जावा का पूछा गया तो ये डिजाइन की गई है जेम्स गोसलिंग के द्वारा। कब की गई, यहाँ से भी सवाल आते हैं, तो उन्नीस सौ पंचानवे में की गई है। पास्कल जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है इसको डेवलप किया है किन्होंने? निकोलस वृत ने किया है। सी प्लस प्लस अलग है, सी अलग है, तो सी को तो किया है डेनिस ने, सी प्लस प्लस को प्लस प्लस को किया है बजारने ने। और फिर बात करूं जावा स्क्रिप्ट की तो ब्रेन ब्रेनेडन एच ने उन्नीस सौ पंचानवे में किया है। कोबोल को किसने किया? तो ये होवार्ड ब्रॉमबर्ग ने किया है कोबोल को। गेहूं का आपको वैज्ञानिक नाम पूछा था तो ट्रिटिकम एस्टिवम हो जाएगा। अन्य इंपॉर्टेंट वैज्ञानिक नाम जहाँ से अक्सर सवाल आते रहते हैं, इसमें एक तो आपकी आम का है मैग्नीफेरा इंडिका, चावल का है ओराइजा सटाइवा, एप्पल का है मालस डोमेस्टिका, लेमन का है सीटस लेमन, ऑरेंज का है सीटस सिनेंसिस। अगला सवाल देखिएगा, प्रथम पारी का सवाल नंबर पंद्रह है, होमो सेपियंस शब्द किसने दिया था? तो जिन्होंने द्विनाम पद्धति को जनक कहा जाता है कैरोलस लीनियस ने ही तो ये शब्द दिया था होमो सेपियंस कार्ल लीनियस ने सत्रह सौ अट्ठावन में। और होमो सेपियंस मतलब ये मानव का वैज्ञानिक नाम है। द्विनाम पद्धति के जनक आ जाए तो कौन है? Carolus Linnaeus. प्रशांत और अटलांटिक महासागर को कौन सी जल संधि अलग करती है? तो ये आपकी मैगलेन जल संधि है। बाकी पनामा नहर है जो प्रशांत महासागर और अटलांटिक महासागर को कनेक्ट करती है। पनामा कौन सा देश है? ये सेंट्रल अमेरिका का देश है। नीति आयोग के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर आपको पूछा है अमिताभ कांत है। वर्तमान में चेयरपर्सन है नरेंद्र मोदी, वाइस चेयरपर्सन राजीव कुमार है। इसकी स्थापना हुई थी दो हज़ार पंद्रह में जनवरी में, एक जनवरी को। अक्टूबर दो हज़ार बीस तक आरबीआई के गवर्नर कौन थे? तो शक्तिकांत दास थे। प्रथम ओ स्मिथ थे। स्थापना आरबीआई की उन्नीस सौ पैंतीस में हुई है। कौन सा एक्ट है? उन्नीस सौ चौंतीस वाला। आरबीआई का जो राष्ट्रीयकरण हुआ है उन्नीस सौ उनचास में एक जनवरी को हुआ था। आरबीआई में चार डिप्टी गवर्नर एक गवर्नर होते हैं, तो ये चार डिप्टी गवर्नर है वर्तमान में। आईपीएल में सर्वाधिक रन जो दो हज़ार बीस की बात हो रही है तो दो हज़ार बीस आईपीएल में सर्वाधिक रन रन है वो ऑरेंज कैप किसे दिया गया? तो मोस्ट रन है केएल राहुल ने सात छह सौ सत्तर रन। मोस्ट विकेट है कगिसो रबाडा ने तीस विकेट लिए थे दिल्ली कैपिटल से है। बाकी आईपीएल दो हज़ार बीस कौन सा एडिशन है? तो तेरहवां एडिशन है। टाइटल स्पॉन्सर ड्रीम इलेवन है। संयुक्त अरब अमीरात में युवा था। चैंपियन रही थी आपके मुंबई इंडियंस। वाइस और बाकी बात करूं आपके उप विजेता रही है, रनर अप रही है दिल्ली कैपिटल। लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष बहुत बार बता चुका हूं जीवी मावलंकर हैं। वर्तमान में लोकसभा स्पीकर ओम बिरला हैं, सत्तरवीं लोकसभा स्पीकर हैं। ये पूछा जा सकता है कौन से नंबर के हैं, तो ये सत्तरवें हैं। प्रथम चेयरमैन कौन थे राज्यसभा के हैं, तो ये तो जो उपराष्ट्रपति हैं वही थे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्ण हैं। वर्तमान में राज्य राज्यसभा के कौन हैं, तो ये हो जाएंगे एम वेंकैया नायडू है अध्यक्ष। और वर्तमान राज्यसभा के उपाध्यक्ष कौन है, तो हरिवंश नारायण सिंह हो जाएंगे। राज्यसभा के उपाध्यक्ष जो प्रथम कौन थे वो थे दोस्तों कृष्णमूर्ति राव। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं, सवाल नंबर 21, ये भी रिपीट हुआ है। गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले परिवारों के लिए एलपीजी कनेक्शन उपलब्ध कराने वाली योजना है, ये प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना है। 1 मई 2016 को यूपी के बलिया से इसकी शुरुआत की गई थी। नेक्स्ट में देखिए यहाँ पर राजनीति के क्षेत्र में पद्म विभूषण पुरस्कार किसे मिला, तो पद्म विभूषण 7 व्यक्तियों को दिया गया है 2020 में। राजनीति के क्षेत्र में 4 जनों को ये दिया गया है। देखिएगा यहाँ पर जॉर्ज फर्नांडिस, अरुण जेटली, अनिरुद्ध जगन्नाथ और दिया गया यहाँ पर श्रीमती सुषमा स्वराज को। छन्नूलाल मिश्र को कला के क्षेत्र में, एमसी मैरी कॉम को खेल के क्षेत्र में। तो ये सभी आपकी पद्म पुरस्कार जितने भी हैं, पद्म भूषण, विभूषण, श्री, तीनों को ही देख लेना। इंडिया डिवाइडेंड पुस्तक के लेखक कौन है, राजेंद्र प्रसाद हो जाएगा। 2015 में असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले लोगों के लिए सामाजिक सुरक्षा प्रदान करने के लिए किस पेंशन योजना की शुरुआत की गई थी, तो 2015 मेंशन था, तो अटल पेंशन योजना आपको करेक्ट करना था, जो 9 मई 2015 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोलकाता से इसकी लॉन्च की थी। अब देखिए अटल पेंशन योजना में 18 से 40 वर्ष के बीच उम्र होनी चाहिए, कम से कम 20 साल का इन्वेस्टमेंट होगा यहाँ पर। 60 वर्ष की उम्र के बाद आपको कितनी अधिकतम पेंशन मिल सकती है, अधिकतम 5000, न्यूनतम 1000 मासिक पेंशन मिलती है इन्वेस्टमेंट के अकॉर्डिंग। स्वतंत्रता के बाद संविधान सभा के प्रथम अध्यक्ष है, तो एकमात्र यही थे स्वतंत्रता के बाद में। सबसे पहले अस्थायी बने थे 2 दिन के लिए 9 दिसंबर 1946 को डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को, जो प्रथम बैठक थी संविधान सभा के उसके तहत। और फिर दूसरी बैठक 11 दिसंबर 1946 को स्थायी अध्यक्ष बना दिए गए थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। उपाध्यक्ष कौन है, हरेंद्र कुमार मुखर्जी। और अगला सवाल देखिए यहाँ पर, बाकी सभी आपके इंपॉर्टेंट है, pdf फाइल में आप देख लेना, जो भी संविधान सभा है उनके रिलेटेड समिति उप समिति जहाँ से सवाल पूछे जाते हैं। इंडिया गेट को डिजाइन किसने किया था, तो ये एडविन ल्यूटियंस ने किया था। स्थापना हुई थी 10 फेब उन्नीस सौ, स्थापना जो स्थापित हुआ था इंडिया गेट 10 फेब 1921 से इसका निर्माण स्टार्ट हुआ था। उद्घाटन हुआ था 1931 को, एडविन ल्यूटियंस ने इसको डिजाइन किया था। और इंडिया गेट को ऑल इंडिया वार मेमोरियल भी कहा जाता है। इसका पहले नाम किंग्सवे था। और इसका निर्माण क्यों किया गया, ये किसको समर्पित है, किसकी स्मृति में है, तो इंडिया गेट स्मारक है ये अंग्रेजों के द्वारा जो 70,000 भारतीय सैनिक की स्मृति में निर्माण किया गया है, जो उस समय प्रथम विश्व युद्ध में शहीद हो गए थे। और गेटवे ऑफ इंडिया है, इनके वास्तुकार की बात करें तो जॉर्ज विटेंट हैं और इसका उद्घाटन 1924 को हुआ था।
किसे सुपर कंप्यूटर कहा जाता है? तो इंटरनेट प्रोटोकॉल को सुपर नेटवर्क कहा जाता है, ये सुपर नेटवर्क था तो आईपी हो जाएगा। श्रीलंका के राष्ट्रपति कौन है? तो राष्ट्रपति में आपकी गोताबाया राजपक्षे हैं। प्रधानमंत्री पूछे तो पी से एम कर देना, पीएम महिंदा राजपक्षे हो जाएंगे। कैपिटल है श्री जयवर्धनापुरे कोटे हैं, दो कैपिटल है इसकी। अगला सवाल, कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? तो 1917 के कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष थी एनी बेसेंट कलकत्ता अधिवेशन में। पूर्वी तट पर कौन सा बंदरगाह नहीं है? तो वहाँ पर आपकी कांडला पोर्ट दिया गया था जो गुजरात में है, पूर्वी बंदरगाह पर नहीं है। और बाकी ये सभी आप देख सकते हो, तूतीकोरिन है, चेन्नई एनोर है तमिलनाडु में, ये पूर्वी बंदरगाह में। ग्रहों की गति के नियम किसने दिए हैं? तो ये केपलर ने दिए हैं। जॉन्स केपलर ने 1609 से 1619 के मध्य ग्रहों की गति के तीन नियम दिए थे, कक्षाओं का नियम, क्षेत्रीय चाल का नियम, एक आपके ये परिक्रमण काल का नियम दिया था। अल्बर्ट आइंस्टीन को 1921 में भौतिकी का नोबेल क्यों दिया गया? तो उनकी फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट की खोज हेतु, प्रकाश विद्युत प्रभाव की खोज हेतु 1921 का फिजिक्स का नोबेल दिया गया है आइंस्टीन को। 1922 में इन्होंने लिया था ये। ब्रिक्स में कौन सा सदस्य नहीं है? तो एस वाले में स्टूडेंट कंफ्यूज हुए होंगे, एस यानी श्रीलंका ये नहीं है, एस का मतलब है साउथ अफ्रीका है। तो ब्राजील हो गया, रशिया हो गया, इंडिया हो गया, चाइना हो गया, साउथ अफ्रीका है। 2009 में स्थापना हुई थी, स्थापना के वक्त इसका नाम ब्रिक था और दक्षिण अफ्रीका ऐड हुआ है 2010 में। पहला ब्रिक सम्मेलन कहाँ पर हुआ था? यकतेरिनबर्ग रशिया में, और ग्यारहवां 2019 में ब्राजील की राजधानी ब्रासीलिया में हुआ है। राजा सॉरी राम प्रसाद बिस्मिल को फांसी किस कारण हुई थी? तो काकोरी कांड के कारण यहाँ पर तीन व्यक्तियों को अशफाक उल्ला खां, पंडित राम प्रसाद बिस्मिल और ठाकुर रोशन सिंह को फांसी दी गई थी। काकोरी कांड हेतु तो इनको 1927 में फांसी मिली थी। और जो काकोरी कांड हुआ कब था? तो ये राजेंद्र नाथ लाहिड़ी के लाहिड़ी ने 9 अगस्त 1925 को इनके साथ अन्य कौन शामिल थे काकोरी कांड में, तो जरूर देख लेना, जितने भी सदस्य शामिल थे एग्जाम में पूछा जाता है कौन से शामिल नहीं थे। तो राजेंद्र लाहिड़ी ने, ये पैसेंजर ट्रेन है काकोरी जो लखनऊ जिले में है, वहाँ पर आठ डाउन पैसेंजर ट्रेन को रोका था और सारा सरकारी खजाना है वो लूट लिया था। इनके साथ चंद्रशेखर आज़ाद थे, अशफाक उल्ला खान थे, राम प्रसाद बिस्मिल थे, राजेंद्र लाहिड़ी थे, अन्य जो भी सदस्य हैं हिंदुस्तान रिपब्लिकन रिपब्लिकन एसोसिएशन के, उन्होंने इस पूरी घटना को अंजाम दिया था। भारत का प्रथम उपग्रह कौन सा है? तो प्रथम उपग्रह आर्यभट्ट है, 19 अप्रैल 1975 को लॉन्च हुआ था। लॉन्च व्हीकल है दोस्तों इंटरकॉस्मोस सेकेंड। और दूसरा कौन सा? तो भास्कर सेगा है, 7 जून उन्नीस सौ उन्यासी को लॉन्च हुआ है। ये दोनों ही उपग्रह हैं, ये भारत में नहीं बाहर लॉन्च हुए हैं और लॉन्च व्हीकल भी रशिया की थी। तो ये रशियन रॉकेट है और रशिया में ही कापुस्तिन यार से लॉन्च किए गए हैं, वहाँ की जो साइट है वो ये रशिया से हुए हैं। सवाल आ जाए कि भारत में कौन सा पहला उपग्रह है जो भारत की व्हीकल और भारत में ही लॉन्च हुआ, तो ये हो जाएगा आपकी रोहिणी हो जाएगा, जो 10 अगस्त उन्नीस को S L V three E one launch vehicle से लॉन्च हुआ है इंडिया के सतीश धवन स्पेस सेंटर श्री हरिकोटा से। कॉफ़ी उत्पादन में अग्रणी राज्य है तो ब्राजील करना है, सेकंड वियतनाम है। कॉफ़ी उत्पादन में प्रथम राज्य कर्नाटक, सेकंड केरला है। चाइना किस उत्पादन में वर्ल्ड वाइड प्रथम है तो चाय के उत्पादन में है, सेकंड इंडिया है चाय के उत्पादन में, और चाय के उत्पादन में राज्य हो जाएगा असम। स्वर्णिम चतुर्भुज योजना से फिर आपके आ गया, ये परियोजना किससे संबंधित है? स्वर्णिम चतुर्भुज है राजमार्ग नेशनल हाईवे की परियोजना है। चार प्रमुख महानगर को कनेक्ट करती हैं, दिल्ली, चेन्नई, कोलकाता, मुंबई हैं। अन्य जो भी नगर इसके मध्य आते हैं। और इसकी लेंथ कितनी है? 5846 किलोमीटर है। उन्नीस सौ निन्यानवे में प्लान हुई थी, लॉन्च 2001 में हुई थी, कंप्लीट 2011-12 में हुई है। कल आपके पूछा गया था जो गोल्डन ट्रायंगल है, त्रिकोण एक पर्यटक सर्किट है, वो दिल्ली, आगरा और जयपुर को कनेक्ट करता है। भारत में कुल कितने नाभिकीय पावर प्लांट है? तो नाभिकीय पावर प्लांट है सात वर्तमान में संचालित हैं। टोटल रिएक्टर की बात करें तो 22 न्यूक्लियर रिएक्टर हैं, सात पावर प्लांट है। और प्रथम जो रिएक्टर था वो अप्सरा था। प्रथम पावर प्लांट है वो तारापुर एटॉमिक पावर प्लांट है जो महाराष्ट्र में हुआ था, उन्नीस सौ उनहत्तर में स्थापित हुआ था। अन्य जो भी पावर प्लांट है जैसे कि ये आपकी केगा कर्नाटक में 2000 में हुआ था। सबसे लेटेस्ट पूछ ले तो आपको कुडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट है 2013 में जो तमिलनाडु में नवीनतम है। कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं तो आपको पता होना चाहिए कौन से ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो माइक्रोसॉफ्ट हो गया। फिर बात करूं ये माइक्रोसॉफ्ट विंडो है, एप्पल मैक ओएस हो गया, लिनक्स है, यूनिक्स है, उबंटू है, मैकडॉस है, एप्पल आईओएस है, एंड्रॉयड, ये सभी ऑपरेटिंग सिस्टम है। एक आपके सवाल इस वर्ड के प्रोसेसिंग से पूछा गया था, एग्जैक्ट याद नहीं है स्टूडेंट को। फिर आपकी एक रीजनिंग से रिलेट करके था, वाटर को हैंड पंप है तो ब्लड को हार्ट पंप करता है। तो इस प्रकार आपके दोनों पारियों में पूछे गए सभी सवाल कवर हो गए। वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ा हो गया है तो इस मेहनत के लिए दोस्तों लाइक ज़रूर कर देना। वंदे मातरम, जय हिंद दोस्तों।